लगातार हो रहे AIMIM party के कार्यकर्ताओं के ऊपर मुकदमे को लेकर प्रयागराज AIMIM के युवा कार्यकर्ताओं ने पुलिस अधिकारियों को ज्ञापन सौंपा। उन्होंने पत्थर गिरजाघर पहुंचकर धरना हाउस पर, धरना स्थल पर जमकर नारेबाजी की और यह मांग किया कि जिस तरह से ओवैसी की पार्टी के कार्यकर्ताओं को परेशान किया जा रहा है, मुकदमों से प्रताड़ित किया जा रहा है, इसका हम कड़ा विरोध करते हैं। इसके साथ ही वर्तमान सरकार लगातार उत्तर प्रदेश के हर जिलों में AIMIM के कार्यकर्ताओं पर निशाना साध रही है, उन्हें फर्जी मुकदमों में फंसा रही, जिसका हम लोग विरोध दर्ज कराते हैं। इसके साथ ही कार्यकर्ताओं ने धरना स्थल पर मौजूद पुलिस अधिकारी को ज्ञापन सौंपा और यह भी कहा कि फर्जी मुकदमों से कार्यकर्ताओं को न फंसाया जाए। अगर इसी तरह से चलता रहा तो कार्यकर्ता मजबूर होंगे रोड पर।
जिंदाबाद जिंदाबाद, AIMIM party जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, असदुद्दीन ओवैसी जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, AIMIM party जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, अतीक अहमद जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, अली अतीक को इंसाफ दो, इंसाफ दो, इंसाफ दो, अली अतीक को इंसाफ दो, इंसाफ दो, इंसाफ दो।
अब आपस में एक दूसरे को दे लीजिएगा, नहीं ठीक है, पता चला कि पहुंचने से पहले ही बिक गया सब, तो क्या फायदा है।
हो जाएगा काम इसका।
ठीक, चलो, thank you.
शख्स वहाँ पे मौजूद नहीं था, वहाँ प्रशासन के भी लोग थे मगर वो शख्स वहाँ नहीं था। तमाम तरह की वीडियो बनी है मगर उस वीडियो में अली नाम का कोई शख्स वहाँ मौजूद नहीं है। और ये जो FIR में बताया जा रहा है कि दीवार JCB से तोड़ी गई है, तो तमाम वीडियो बनी है मगर उस वीडियो में ना तो दीवार तोड़ने का दिखाया गया है, ना तो JCB दीवार तोड़ते हुए दिखाई गई है। वह मुकदमावादी ने खुद दीवार अपने लोगों के साथ मिल के तोड़ी है, ना कि वहाँ पे और लोगों ने तोड़ी है, इसलिए इन लोगों ने वीडियो नहीं बनाया। और वहाँ पे जो दो लोग पकड़े गए हैं उसमें एक AIMIM का कार्यकर्ता है असद, और उन लोगों को मुकदमावादी व उनके लोगों ने फोन करके बुलाया था। और फोन करने के बाद जब वो वहाँ पहुँचे तो पहुँचने के बाद अपने से वो दीवार तोड़ के प्रशासन को बुला के उनको धोखे से, छल से गिरफ्तार करवाने का काम किया है। तो मैं जिला पुलिस अधीक्षक महोदय जी से निवेदन करता हूं कि उपरोक्त मुकदमे की निष्पक्ष जांच कराई जाए और जो वहां पे मौजूद नहीं था, जिसका नाम आ रहा है, उसका न्याय मिले, और जिससे लोगों में सरकार के प्रति और प्रशासन के प्रति विश्वास बना रहे। हम सब AIMIM के कार्यकर्ता आपके आभारी रहेंगे, क्योंकि समाज में न्याय होगा तो समाज में एक अच्छा संदेश जाएगा।
अतीक अहमद जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। AIMIM party जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। असदुद्दीन ओवैसी जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। अतीक अहमद जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद।
अली अतीक जिंदाबाद
जिंदाबाद जिंदाबाद।
असद।